आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे Augustus या फिर octavian caesar की। octavian caesar की बात करें तो आपको याद आ रहा होगा roman empire. मैंने julius caesar की बायोग्राफी कवर की है, तो आप देख लीजिएगा। roman empire कवर किया है। देखिए great empire of the world, मैंने StudyIQ का ऐप डाउनलोड करिए, वहां पे मैंने great empires of the world cover किए हैं, तो वहां पे आपको मिल जाएगा। उसमें roman empire भी है, ठीक है, इसमें भी हम बात करेंगे। भैया roman empire को empire किसने बनाया? Augustus, ठीक है। Augustus, इससे पहले तो roman empire जो है वो रिपब्लिक था एक तरीके से, ठीक है, लोग चुन के आते थे, राजा था लेकिन लोग चुन के आते थे। लेकिन julius caesar के आने के बाद और फिर Augustus के आने के बाद पूरा ढांचा ही बदल गया और फिर roman empire अगले 1300 सालों तक चला। बाद में उसको बाइजेंटीन empire बोला गया, ठीक है, वो एक अलग कहानी है। लेकिन अगले 1300-1400 सालों तक चला जब तक ऑटोमन empire ने उसको सबड्यू नहीं किया। तो आज हम octavian caesar की बायोग्राफी देखेंगे, octavian caesar की क्या कहानी है वो जानेंगे। मजा आ जाएगी दोस्तों इस लेक्चर में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। दोस्तों StudyIQ का ऐप हमने यूपीएससी के स्मार्ट कोर्स तैयार किए हैं, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। साथ ही साथ हमने बहुत सारे ऑप्शनल सब्जेक्ट्स के कोर्सेज बनाए हैं, तो वो भी आपको अगर आप किसी ऑप्शनल से, मतलब जिस ऑप्शनल से आप यूपीएससी के exam की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इसको अवेल कर सकते हैं, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। ईएमआई पे अवेलेबल है, तो ये 20 जून तक डेट है, ये 10 जून नहीं, ये 20 जून तक डेट है। उसके बाद ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों ये देख लीजिए, ये roman आपका empire है, ठीक है। देखो ऐसा है, अगर हम roman republic की बात करें, देखिए बहुत कम ऐसे empire थे जहां पे पूरी तरीके से डेमोक्रेसी नहीं थी, लेकिन हां डेमोक्रेसी तो थी, लोग चुन के आते थे। और roman और ग्रीस इसका एग्जाम्पल थे। हां वहां पे जो सत्ता रहती थी वो ताकतवर के पास ही रहती थी, लेकिन फिर भी लोगों का वहां पे प्रतिनिधित्व होता था। roman empire की बात करें तो यहां पे असेंबली थी, यहां पे सेनेट थी। सिक्स्थ या सेवेंथ सेंचुरी में बना ये empire, ये रिपब्लिक, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था, ठीक है। roman republic बहुत ही कमाल का शानदार, लेकिन यहां पे जब ये बना 516 बीसी के आसपास, हम ये देखते हैं कि जो ताकत थी वो सिर्फ उन लोगों के पास थी जो लोग बहुत ज्यादा ताकतवर है, जिनके पास जमीनें हुआ करती थी। जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा वैसे वैसे हम ये देखते हैं कि कॉमन पब्लिक ने रिवोल्ट किया। वो चाह रहे थे, बहुत लंबी कहानी है दोस्तों, हम टेक्निकलिटी में ज्यादा नहीं घुसेंगे, इसलिए नहीं घुसेंगे क्योंकि फिर वो लेक्चर अलग हो जाएगा। हमको octavian caesar के बारे में जानना है थोड़ा, तो थोड़ा बैकग्राउंड मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूं। आपको पूरा अगर जानना है roman empire के बारे में तो आप StudyIQ के ऐप पे मैंने वीडियो बनाया है, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो ऐसा है कि फिर लोगों ने विद्रोह किया और लोगों को भी असेंबली में जगह मिली। हां, लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा दोस्तों, सेनेट जो कि इनकी असेंबली होती थी, ठीक है, मतलब असेंबली ही हम इनको बोलेंगे, सेनेट, राजा और जो मिलिट्री होती थी कांस्टेंट लोग कॉन्फ्लिक्ट में रहते थे। ये तीनों एक दूसरे से कॉन्स्टेंटली ये लोग कॉन्फ्लिक्ट में रहते थे। मिलिट्री चाहती थी सेनेट ना हो, सेनेट चाहता था मिलिट्री ना हो, मिलिट्री ना हो इन द सेंस कि मिलिट्री इनके कंट्रोल में रहे, और मिलिट्री ये चाहती थी कि सेनेट मिलिट्री के कंट्रोल में रहे। बहुत सारे वॉरलॉर्ड्स आएंगे अभी, ठीक है। हंड्रेड सेंचुरी बीसी आते आते बहुत सारे वॉरलॉर्ड्स आए जिन्होंने सेनेट को कंट्रोल करना चाहा और कंट्रोल कर भी लिया था, और इसमें से जो जीत के निकले वो थे julius caesar. समझ रहे हैं, बहुत सारे वॉरलॉर्ड्स थे, मार्क एंटनी थे, इसमें julius caesar थे, इसमें क्रैसस थे, इसमें ब्रूटस थे, बड़े ताकतवर, ये सब उभरे। julius caesar तो जब बकायदा पूरा एक्सपेंशन चल रहा था, क्योंकि भैया ढाई हजार साल पहले roman republic जो था उसने एक्सपेंशन शुरू किया और अफ्रीका को अपने कब्जे में लिया, एशिया के कुछ पार्ट कब्जे में लिए, यूरोप पे पूरा एक्सपैंड किया। और फिर हम ये देखते हैं कि धीमे धीमे जब एक्सपेंशन हो रहा था तो भैया युद्ध कौन लड़ रहा है? युद्ध तो लोग ही लड़ रहे हैं ना, लेकिन इनकी आर्मी प्रोफेशनल होती गई, और जब इनकी आर्मी प्रोफेशनल होती गई तो इसके आर्मी से बहुत तगड़े लीडर्स निकले, ठीक है, जिनको वॉरलॉर्ड्स बोला गया, और इसमें से थे एक julius caesar, ठीक है। और julius caesar ने अपनी ताकत के बल पे सब कुछ अपने कब्जे में ले लिया, ठीक है, सबको साइड में रख दिया। julius caesar हो गए करता धरता roman republic के, ठीक है। सेनेट भी थी, लेकिन वही है ना कि अब सेनेट और julius caesar में julius caesar सबसे ज्यादा ताकतवर। हालांकि इसकी किसके पीछे कहानी है julius caesar की, मैंने एक घंटे का सेशन है julius caesar का, आप देखिएगा, बाकायदा ट्रायम्वरेट साइन, मतलब ट्रायम्वरेट यहां पे हम देखते हैं कि हुई थी, ठीक है। ट्रायम्वरेट की बात करें, चलिए अच्छा कमेंट बॉक्स में आप बताइए, ठीक है, ट्रायम्वरेट जो है, ये ट्रायम्वरेट मतलब जब ये बाकायदा स्ट्रगल चल रही थी, पावर स्ट्रगल चल रही थी rome के लिए, roman empire के लिए, कौन कंट्रोल करेगा, तो यहां पे तीन ग्रुप्स में समझौता हुआ था, ठीक है, कि आप ये एरिया ले लो, आप ये एरिया ले लो, आप ये एरिया ले लो। उसमें से एक तो थे julius caesar, बाकी दो कौन थे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और ट्रायम्वरेट कब हुई थी, फर्स्ट ट्रायम्वरेट roman empire की कब हुई थी, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और उसके कुछ ही साल बाद julius caesar ने पूरी सत्ता ले ली, समझ गए। अब कहानी पे आते हैं हम अपनी, और Augustus कौन थे ये जानते हैं। देखिए Augustus जो है वो एक टाइटल है, है ना, लैटिन वर्ड में इसका मतलब होता है बढ़ना। Augustus एक टाइटल है, प्रिंसेप भी टाइटल इनको दिया था, लेकिन इनका असली नाम था गायस ऑक्टेवियस, गायस ऑक्टेवियस थुरिनस इनका असली नाम था, ठीक है। अब इनका जो जन्म था वो 23 सितंबर 63 बीसी, इन पे रिकॉर्ड बहुत अच्छे खासे अवेलेबल है, ठीक है। बहुत सारे हिस्टोरियंस ने इनके बारे में लिखा है, प्लूटार्क ने इनके बारे में लिखा है, तो बहुत अच्छे खासे इनके मतलब रिकॉर्ड जो है roman किंग्स के बारे में रिकॉर्ड्स अच्छे खासे हैं, ठीक है। तो 23 सितंबर तिरसठ बीसी यानी कि आज से 2000 साल पहले इनका जन्म हुआ, ठीक है। 63 बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट, एडी बीसी तो समझते ही है ना, इतना तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो भैया परिवार जो था इनका बहुत समृद्ध था, बड़े अमीर। इनके जो पिताजी थे उनका भी नाम गायस ऑक्टेवियस था, वो तो मैसिडोनिया के गवर्नर थे, ठीक है। देखिए पैरेलली बहुत बड़े बड़े empire आते हैं, लेकिन अल्टीमेटली जो सबसे बड़ा empire था वो roman empire निकला। इधर बगल में ग्रीस empire था, ग्रीक empire था, ठीक है। इधर बगल में पर्शियन empire था, इजिप्शियन empire भी बहुत बड़ा था, लेकिन इजिप्ट को अल्टीमेटली हम देखते हैं कि मतलब इधर roman और ग्रीस ने सबड्यू कर लिया, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं मतलब roman empire पहले तो ग्रीस ने जीता, अलेक्जेंडर ने जीता और बाद में roman empire. तो मैसिडोनिया के गवर्नर थे इनके पिताजी, ठीक है, और इनकी माताजी जो थी एटिया, वो julius caesar की भांजी थी, नीस ऑफ julius caesar. तो आप समझ सकते हैं कि इनका परिवार कितना प्रभावशाली रहा होगा, बहुत ताकतवर परिवार भैया, है ना। अब यहां पे भी नेपोटिज्म देखिए, 2000 साल पहले भी नेपोटिज्म एग्जिस्ट करता था, है ना। तो ऐसा है कि इनके जो पिताजी थे जो कि मैसिडोनिया के गवर्नर थे, 4 साल का था Augustus मतलब octavian caesar जब इसके पिताजी का देहांत हो गया। इनकी माताजी ने मार्सियस फिलिपस, लूशियस मार्सियस फिलिपस जो अपने आप को अलेक्जेंडर का डिसेंडेंट बताता था, उससे साथ शादी कर ली, जो कि गवर्नर था सीरिया का, यानी कि इनकी माताजी ने दूसरी शादी कर ली, ठीक है। अब इनके देखिए एक चीज आपको मैं बता दूं, octavian caesar क्या लगता है आपको, है ना, कैसे रहे होंगे? डिक्टेटर थे, बिल्कुल थे, हालांकि डिक्टेटर इन्होंने कभी टाइटल ये लिया नहीं, इन्होंने डिक्टेटरशिप से, से थोड़ा सा परहेज किया। राजा थे, ये राजा हो गया अल्टीमेटली, rome इनके ऊपर आ गया। लेकिन octavian caesar बहुत जबरदस्त राजा थे, है ना। एक्सपेंशन किया, बिल्कुल इनके भी हाथ खून से रंगे थे, लेकिन इन्होंने rome को बदल डाला। ये ऐसे राजा नहीं थे कि असेंबली को खत्म कर दो, पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को खत्म कर दो। किया इन्होंने पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को खत्म, लेकिन एक बार जब इनके पास ताकत आ गई तो लोगों को बहुत राइट्स दे दिए, कानून में फेरबदल कर दिया, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स लेके आए। और सेनेट को, मैंने अभी बताया ना, लड़ाई चलती रहती थी, सेनेट मिलिट्री और राजा के बीच में बहुत लड़ाई चलती थी कि ताकत किसकी होगी। octavian caesar ने तीनों के साथ तालमेल बिठा लिया। octavian caesar तो खुद ही राजा बन गए थे, लेकिन तीनों के साथ उन्होंने तालमेल बिठा लिया, सेनेट को भी खुश कर दिया और सेनेट ने ही इनको टाइटल दिए। Augustus और प्रिंसेप जो टाइटल है ना, वो सेनेट ने इनको दिया। तो आप समझ रहे हैं कि सबको खुश करने में कामयाब हो गए, इसीलिए Augustus जो है ना, ये जो टाइटल है ये अपने आप में ही बहुत बड़ा है, ठीक है। अब दोस्तों ऐसा है कि julius caesar जो थे, julius caesar क्योंकि इनके पिताजी जो थे octavian caesar के, वो गवर्नर थे मैसिडोनिया के, तो भैया बड़ी समृद्ध फैमिली थी, तो कोर्ट में आना जाना लगा रहता था। julius caesar के बहुत करीब आ गए थे octavian caesar. julius caesar ने octavian caesar को एडॉप्ट कर लिया था, समझ रहे हैं।
ऑक्टेवियस को जूलियन julius caesar ने इतना ज्यादा प्यार करते थे। julius caesar तो इतना ज्यादा आ, आ, मतलब यहां देखते हैं कि octavian caesar से इतना प्रभावित थे कि octavian caesar उस समय बहुत छोटे थे और julius caesar के पास इस समय पूरी सत्ता आ गई थी। ठीक है, 48 बीसी की, 40, 47 बीसी की बात चल रही है यहाँ पे। तो julius caesar ने octavian caesar को यह तक बोला था, अफ्रीका में पूरी कैंपेन चल रही थी और octavian caesar से बोला कि चलो अफ्रीका, चलो आ जाओ, आर्मी में आओ, दिखाओ कि क्या तुम कर सकते हो। लेकिन इनकी माता जी ने मना कर दिया क्योंकि बहुत छोटे थे इस समय octavian caesar, तो गए नहीं। इतना ज्यादा लगाव था julius caesar का। और भैया यही नेपोटिज्म है, इसी का ही फायदा जो है वो octavian caesar को मिला। ठीक है, अब julius caesar को 44 बीसी में मार दिया गया, ये कवर किया है मैंने। ठीक है, देखिए भैया गद्दी जो गद्दी का खेल बड़ा खतरनाक होता था। राजा बन राजा तो बन गए तुम, लेकिन बहुत मुश्किल होता था सस्टेन करना। क्यों? पचास लोग हैं, गद्दी पे नजर बैठा है, बहुत साजिशें चलती थी, इसी साजिश का शिकार हो गए थे julius caesar, मार दिया था julius caesar को। ठीक है ना। तो अब हम ये देखते हैं चौवालीस बीसी में julius caesar खत्म। ठीक है, julius caesar को जब खत्म किया गया तो कौन गद्दी पे बैठे? julius caesar का कोई लेजिटिमेट बच्चा नहीं था, कोई चिल्ड्रन नहीं था। ठीक है, julius caesar ने octavian caesar को अडॉप्ट किया। अब ताकत किसके पास आ गई? सेनेट के पास। julius caesar गए, सेनेट के पास फिर से ताकत आ गई। सेनेट और octavian caesar के रिश्ते बहुत बढ़िया थे, यहां तक कि octavian caesar को इस समय सेनेटर बना दिया था। असेंबली में बहुत छोटे थे, अरे भैया तिरालीस बीसी है ये, खाली बीस साल के हैं ये, बीस साल। आप खुद सोचिए, आप आज लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा की मिनिमम एज कितनी है? पच्चीस साल। राज्यसभा की मिनिमम एज कितनी है? तीस साल। लेकिन पच्चीस साल में सौ के हजार में से एक एक आपको मिलेगा जो पच्चीस साल में चला गया, वरना ज्यादातर अपना पॉलिटिकल करियर कब शुरू करते हैं? तैंतीस साल, चौंतीस साल, चालीस साल, पैंतालीस साल। ठीक है, लेकिन julius caesar को बीस साल में ही सेनेट का मेंबर बना दिया, सेनेटर बना दिया। क्यों? प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो गई थी। क्यों प्रॉब्लम? अब प्रॉब्लम कैसी? देखो, बहुत सारे बहुत सारी आंखें थी इस गद्दी पे, roman empire पे। roman empire जो था, सबको पता था कि ये जो empire है ये सब कुछ बदलने वाला है। ठीक है, इनके पास खूब पैसा था, रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं थी। एनाटोलिया रीजन तो इनके पूरे कब्जे में था ही। एनाटोलिया रीजन जो टर्की का आज पूरा रीजन है, भर भर के रिसोर्सेज मिलते थे यार। इसीलिए तो एनाटोलिया के पीछे हर कोई पड़ा हुआ था कि एनाटोलिया हमारे कब्जे में आ जाए, क्योंकि उस समय क्या था, लोहे पे सब कुछ चलता था। जहां लोहा मिलना शुरू हुआ, हथियार बनने शुरू हो गए, और जिसके पास ज्यादा हथियार वो जीतेगा। तो roman empire जो है, एनाटोलिया रीजन ऑलरेडी इनके पास खूब पैसा, ट्रेड बहुत बढ़िया। अरे देखो इटली जो है, आज इटली आप देखें तो वो समुद्र के किनारे है, है कि नहीं? पूरा कोस्ट लाइन है इटली, बहुत ही स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रेड बहुत बढ़िया, खूब पैसे, आर्मी जबरदस्त। तो जो roman empire का राजा बनेगा, जो उस पर राज करेगा, उसको पता है वो कमाल हो जाएगा, ठीक है, उसके पास सारी ताकत आ जाएगी। तो बहुत सारी आंखें थी कि गद्दी पे हम बैठेंगे। उसमें एक था मार्क एंटोनी। मार्क एंटोनी एक वॉरलॉर्ड, बहुत ज्यादा ताकतवर, ठीक है। मार्क एंटोनी की बात करें तो मार्क एंटोनी को चाहिए थी गद्दी, लेकिन सेनेट से बहुत अच्छे मार्क एंटोनी के रिश्ते नहीं थे, क्योंकि मार्क एंटोनी थोड़ा डिक्टेटर टाइप का था। वो जो भी सेनेट बोलती थी उसको नकार देता था और अपनी चलाता था, ठीक है। अब हम ये देखते हैं दोस्तों कि यहां पे जब इनको मतलब मारा गया julius caesar को, ठीक है, और क्योंकि caesar के पास कोई भी लेजिटिमेट चिल्ड्रन नहीं है, ठीक है, और इन्होंने ऑक्टेवियस को अडॉप्ट किया था, तो यहां पे गायस ऑक्टेवियस ने अपना नाम चेंज करके क्या रख लिया, octavian caesar. समझ रहे हैं, गायस julius caesar या फिर octavian caesar जिसको हम बोलते हैं, ठीक। अभी तक इन्होंने Augustus का एग्जाम्पल नहीं लिया। देखिए, या अगर हम octavian की बात करें, octavian, तो ये जो एरा है ये 44 बीसी से लेकर 27 बीसी तक है। और Augustus की बात करें, Augustus, Augustus का जो एरा है, Augustus या octavian caesar नहीं ये टाइटल लेंगे। octavian से Augustus बनने का जो ये टाइम पीरियड है वो 44 से लेकर 27, 27 बीसी में इनको Augustus का टाइटल मिला और अपनी मौत तक यानी कि 14 एडी तक ये रूल करते रहे। समझ गए आप? अब हम ये देखते हैं कि octavian जो थे, जब julius caesar को मारा गया तो ऐसा है कि भैया octavian caesar को पढ़ाई भी तो करनी है ना, तो पढ़ने के लिए बाहर गए हुए थे। बाहर क्या मतलब इटली में ही पढ़ रहे थे ये, ठीक है। जब octavian को पता चला, छोटे थे ये, ये दौड़ के वापस मतलब आए, 19 साल के थे octavian caesar और आए, ठीक है। और उसके बाद ये फिर सवाल उठने लगे कि अब कौन रूल करेगा, कौन रूल करेगा। इधर मार्क एंटोनी जो है वो धमाल मचाए हुए था, है ना। मार्क एंटोनी के पास पूरी आर्मी थी, लेकिन यहां पे सेनेट भी कम ताकतवर नहीं है, आर्मी बटी हुई थी, ठीक है। तो सबको पता था कि मार्क एंटोनी या अगर इधर octavian caesar की बात करें या फिर लैपिडस की बात करें, ठीक है, तो ये जो तीन है ये आपस में अगर लड़ेंगे तो सबसे ज्यादा नुकसान हम ही को होगा और हमारे दुश्मन जो हैं वो खूब फायदा उठाएंगे। तो ऐसा है कि ये सुझाव दिया गया कि आप तीनों, मतलब मार्क एंटोनी, लैपिडस और octavian caesar, तीनों लोग समझौता कर लो, ठीक है। तो सेकेंड ट्रायम्वरेट हुआ किसके बीच में? मार्क एंटोनी, लैपिडस और octavian caesar के बीच में। ये 43 बीसी में साइन हुआ, समझ गए। octavian caesar बहुत ताकतवर हो गया था। octavian caesar की बात, सबसे बड़ी बात यह थी, बढ़िया बात यह थी कि इसको पता था लोगों को जीतना कैसे है। एक चीज हमेशा याद रखिएगा, अगर आपको जिंदगी में सक्सेस होना है तो अपने आसपास एडवाइजर बहुत बढ़िया रखिए, ठीक है। octavian caesar के क्या गजब एडवाइजर थे। इनका जो दोस्त है एग्रिपा, बचपन का दोस्त, हमेशा सही एडवाइस देता था। दोस्त वही होता है ना जो सही एडवाइस दे, इसीलिए octavian caesar ने इतने बड़े empire को बना दिया। आप समझ रहे हैं।
octavian caesar क्या करता था, आर्मी को बहुत खुश रखता था, ठीक है। देखिए उस समय क्या था, जो प्रीस्ट होते थे भैया, रोम और प्रीस्ट, अभी आपको पता ही है, रोम और प्रीस्ट का जन्म जन्म का नाता है। तो जो प्रीस्ट होते ना, जो ओल्ड गॉड्स की पूजा करते थे, बाद में तो क्रिश्चियनिटी आ गया, ठीक है, और क्रिश्चियनिटी भी पूरा रोम से कंट्रोल होता था। आज भी कैथोलिक जो है वो वेटिकन सिटी से कंट्रोल होता है, ठीक है, मतलब कंट्रोल करते हैं वो। तो भैया इतना ज्यादा octavian caesar को माना जाता था, 16 साल की उम्र में इनको प्रीस्ट की उपाधि देगी दी गई थी, समझ रहे हैं, पॉन्टिफस हो गए थे ये, ठीक है, मैनहुड इन्होंने ले लिया था सिर्फ 16 साल की उम्र में। तगड़े थे बहुत ज्यादा, कहने का मतलब है बहुत ज्यादा फेवर किया जाता था octavian को, ठीक है। लेकिन सबको पता था कि भैया देखो, एक बार जब आपको, जब आप सत्ता के बहुत करीब आते हो तो पता तो सबको रहता ही है कि मतलब पावर तो सभी को चाहिए और पावर के लिए कुछ भी करेंगे। तो हम ये देखते हैं कि 43 बीसी में ये सेकेंड ट्रायम्विरेट जो है वो साइन की गई, ठीक है, किसके बीच में, octavian, मार्क एंटोनी और लेपिडस। इसमें मेन जो लड़ाई होगी वो octavian और मार्क एंटोनी के बीच में होगी, ठीक है। लेपिडस कोई बहुत ज्यादा ताकतवर नहीं थे। इस ट्रायम्विरेट को जब 37 बीसी में रिव्यू किया गया 6 साल बाद, ठीक है, तो लेपिडस को इससे हटा ही दिया गया। अब इसमें जो ईस्टर्न पार्ट है, जो empire का ईस्टर्न पार्ट है, वो मिला मार्क एंटोनी को। लेपिडस को अफ्रीका मिला, अफ्रीका में जहां जहां empire ने एक्सपैंड किया था वो मिला, और बाकी जो चीजें थी वो octavian को मिल गई, बाकी जो प्रोविंसेस थे वो octavian को दे दिए गए। समझ गए आप? तो ये तीन में बटा, ठीक है, empire जो है वो तीन में बटा। अब यहां पे ट्रायम्विरेट, फर्स्ट ट्रायम्विरेट फाउंड हुई। उसके बाद जैसे ही julius caesar, अब ये देखिए डिप्लोमेसी, जैसे ही julius caesar को खत्म किया तुरंत उनको डिवाइन का दर्जा दे दिया और octavian को सन ऑफ द डिवाइन का दर्जा दे दिया। समझ रहे हैं? फिर हम ये देखते हैं ट्रायम्विरेट ने सबसे पहले क्या बोला, मार्क एंटोनी ने और octavian ने सबसे पहले ये बोला, देखो हम रूल कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, I am really sorry, यहां पे ओ होगा, ठीक है, स्पेलिंग गलत हो गई है, S E C O N D होगा सेकंड। मार्क एंटोनी ने ये बोला कि, और मतलब octavian caesar और जो ट्रायम्विरेट थी लैपिडस ने, उनका यह मानना था कि सबसे पहले हमें काम करते हैं, क्या काम करते हैं, जितने भी पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं जिनकी नजर है सत्ता पे, उनको निपटाओ सबसे पहले। जो भी पॉलिटिकल अपोनेंट था जो चाहता था कि राजा बन जाए हम, सबको मार दिया, जेल में बंद कर दिया, एग्जाइल में भेज दिया, या फिर बहुत ज्यादा बोल रहा था तो मार दिया। ये चीजें नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन करनी पड़ी। वही है ना, ताकत को बचाने के लिए साम दाम दंड भेद, वही चीज चाणक्य नीति, माकियावली किया, तीनों ने किया। octavian caesar ने भी मारा, मार्क लैपिडस ने मारा, मार्क एंटोनी ने मारा और लैपिडस ने भी मारा, ठीक है। दूसरी चीज, ब्रूटस और कैसियस, ये दो बहुत बड़े वॉरलॉर्ड्स थे। julius caesar के समय से ये सत्ता पे आंख जमाए हुए बैठे थे। अब आप समझ गए होंगे, जिनको फर्स्ट ट्रायमविरेट के बारे में थोड़ा सा मालूम है, जो मैंने सवाल पूछा है, अब आपको कुछ याद आ गया होगा। बहरहाल मैं सवाल का जवाब नहीं देने वाला, आपको ही देना है कमेंट बॉक्स में। तो ब्रूटस और कैसियस की बात करें तो यहां पे एग्रीमेंट हुआ सेकंड ट्रायमविरेट ने, सबसे पहले इनको शांत करो, है ना, ये बड़े ताकतवर हैं, इनके पास आर्मी है, तो सबसे पहले इनको हराओ। तो ब्रूटस और कैसियस को एक बड़ी आर्मी भेजी गई और 43 बीसी में ही दो बैटल्स लड़ी गई मैसिडोनिया में, और 43 बीसी में ही इन दोनों को हरा दिया गया। ब्रूटस और कैसियस, कैसियस ने सुसाइड कमिट कर लिया, ब्रूटस को हर, हरा दिया गया, समझ रहे हैं, और दोनों मर गए, दोनों का काम खत्म। अब यहां पे कोई है ही नहीं जो आवाज उठा पाए। julius caesar खत्म, ब्रूटस कैसियस आवाज उठा सकते थे वो खत्म, सेनेट चुप बैठी हुई है, किसके पास ताकत है? मार्क एंटोनी और octavian. बाकी लैपिटस ज्यादा बोलते नहीं थे, वो भी बिल्कुल साइड में है ना। मेन दो पावर हैं। अब देखिए, पहले तो इन्होंने अपने पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को निपटा दिया, अब दोनों लोग एक दूसरे से लड़ाई करेंगे। मार्क एंटोनी को पता था कि जब तक मैं यहां पे रहूंगा खतरा है, rome में खतरा है, क्योंकि octavian caesar के पास, मैंने बताया ना, octavian जो था वो आर्मी को बहुत अच्छे से कंट्रोल में करता था, पैसा दे देता था आर्मी को, ठीक है, खूब खुश रखता था आर्मी को, बढ़िया। तो आर्मी जो है वो लॉयल थी octavian की। मार्क एंटोनी को खतरा लगा, मार्क एंटोनी चले गए इजिप्ट। अब जहां इजिप्ट गए ये, वहां cleopatra के चक्कर में पड़ गए। औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर, गए काम से ये। cleopatra बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी, अपनी सुंदरता के लिए फेमस थी cleopatra the seventh. Julius Caesar को भी रिझाने की कोशिश की थी, नहीं रिझा पाई, लेकिन मार्क एंटोनी cleopatra के प्यार में पड़ गए। अब octavian caesar की जो बहन थी ऑक्टेविया, उनसे शादी की थी मार्क एंटोनी ने, समझ गए आप, पड़ गए हैं cleopatra के प्यार में। लेटर्स एक्सचेंज होते थे और लेटर्स में खूब उल्टी सीधी बात करते थे मार्क एंटोनी। octavian caesar को जो लेटर भेजते थे ना, भाई अब बहन है, octavian caesar की बहन ऑक्टेविया, शादी की हुई है मार्क एंटोनी ने। तो अब हुआ क्या कि जब लेटर्स भेजते थे तो बताते थे कि देखो मैं सात साल हो गए हैं, सात साल से यहां पे रह रहा हूं, क्योंकि जब एक बार, एक बार फोर्टी बीसी के अराउंड जब ये इजिप्ट गए फिर वापस नहीं लौटे, ठीक है, मार्क एंटोनी। तो मार्क एंटोनी खूब बता, बताते थे कि मैं तो यहां पे सात साल से इस औरत से प्यार कर रहा हूं और मुझे तुम्हारी बहन नहीं चाहिए। यहां तक कि डाइवोर्स दे दिया, octavian caesar की बहन को डाइवोर्स दे दिया। और यही चाह रहे थे octavian caesar. प्लस एक और चीज थी, rome को, rome जो समय कैपिटल थी roman empire की, शिफ्ट करो इजिप्ट की अलेक्जेंड्रिया को पावर सेंटर बनाओ। rome को पावर सेंटर ना बना के अलेक्जेंड्रिया को पावर सेंटर बनाओ, ये मार्क एंटोनी का कहना था। अब देखो भाई, ट्रायम्वरेट साइन किया है, ट्रायम्वरेट है ये, सैंतीस बीसी में इसको रिन्यू किया गया। मार्क एंटोनी भी तो बहुत ज्यादा ताकतवर है ना, बहुत बड़ी आर्मी मार्क एंटोनी के पास भी है, प्लस उसको cleopatra का भी साथ मिल गया है, इजिप्ट की भी आर्मी इसके साथ हो गई है। तो आप समझ रहे हैं, तो मार्क एंटोनी का क्या कहना था? मार्क एंटोनी का यह कहना था कि अलेक्जेंड्रिया में सब कुछ शिफ्ट करो और हमको तो आना ही नहीं rome, हम शादी करेंगे cleopatra से, और दे दिया डाइवोर्स octavian caesar की बहन को। अब यही चाहता था octavian caesar, एक मौका चाहता था। octavian caesar का मूड खराब हुआ, बोला अभी बताते हैं तुमको। आर्मी गैदर की और इन्वेड कर दिया इजिप्ट को, इजिप्ट पे हमला बोल दिया, ठीक है, इजिप्ट पे हमला बोल दिया। और हम ये देखते हैं 30 बीसी ये बैटल ऑफ, सबसे इंपॉर्टेंट जो बैटल हुई थी, बैटल ऑफ, बैटल ऑफ एक्टियम, ठीक है, 32 बीसी में octavian caesar ने वॉर डिक्लेयर कर दिया और बैटल ऑफ एक्टी, एक्टियम लड़ी गई, ठीक है, शिप्स भेजे और सब कुछ खत्म कर दिया। आर्मी बहुत ताकतवर थी। एक्चुअली सेनेट भी इस समय octavian caesar के साथ थी, क्योंकि सेनेट की बातों को भी मार्क एंटोनी ने नकार दिया था। तो सेनेट का मेंबर तो था ही मार्क एंटोनी, सेनेट ने उसको पूरा हटा दिया, डिफेक्ट घोषित कर दिया। एंटी डिफेक्शन लॉ होता है ना, तो उस समय सेनेटर ने बोला ये तो डिफेक्टिव है, ये तो मान ही नहीं रहे हमारी कोई बात। तो सारी पावर्स उससे छीन ली, और सारी पावर छीनने का मतलब वॉर, वॉर हुई। 32 बीसी में वॉर डिक्लेयर किया, बैटल ऑफ एक्टियम जो थी वो फाइनल था। और 30 बीसी, 1 अगस्त 30 बीसी को एंटोनी और cleopatra ने साथ में सुसाइड कर लिया, यानी कि octavian caesar ने हरा दिया और उनका जो बेटा था इसको भी मार दिया, समझ गए। तो octavian caesar ने हरा दिया और अब, अब कोई भी नहीं बचा है, सिर्फ और सिर्फ octavian caesar है। एक्टियम के बाद हम ये देखते हैं पूरा रिपब्लिक जो था वो octavian के पास आ गया, octavian सोल रूलर बन गया। 28 बीसी में इसने सेंसस कंडक्ट करवाया। उस समय 1000 सीटें हुआ करती थी सेनेट में, पॉपुलेशन के हिसाब से 800 किया उसको, रिड्यूस किया सीटें को, सीटों को, और काउंसिल को मना लिया उसने, असेंबली को मना लिया। 27 बीसी में octavian को सेनेट ने टाइटल दिया Augustus का, समझ गए, Augustus का टाइटल दिया। चाहता तो octavian डिक्टेटर भी बन सकता था, लेकिन अपने पिताजी को देखा था इसने, डिक्टेटरशिप देखी थी कि वो कितना ब्रूटल होता है, तो octavian ये नहीं चाहता था, octavian नहीं चाहता था कि जो जनता है वो मरे, ठीक है। तो octavian ने Augustus का टाइटल लिया और प्रिंसेप का भी टाइटल लिया। प्रिंसेप मतलब फर्स्ट सिटीजन, आज का जो प्रेसिडेंट है ना, वही टाइटल octavian ने लिया। तो एक तरीके से पूरी ताकत octavian के पास आ गई। अब इसके रिफॉर्म्स देखिए, 27 बीसी से लेकर 14 एडी तक इसने पूरा रूल किया, ठीक है। अब सार, सारे प्रोविंसेस इसके पास है, सारे प्रोविंसेस का रूलर है, रूलर है octavian. लेकिन इसने बहुत सारे रिफॉर्मेशन किए, बहुत सारे रिफॉर्म्स लेके आया, ठीक है। क्या क्या रिफॉर्म, चलिए 40 साल का रूल था, ठीक है, अगर हम देखें इन टोटल, और इस इन 40 सालों में Augustus ने अपने साइज को बहुत बढ़ा लिया, डबल कर दिया, ठीक है। यूरोप को तो जीता, पूरे जर्मन को जीत गया, इधर गॉल को जीता, एशिया माइनर को जीता, बहुत सारे टेरिटरीज जो है वो Augustus के पास एक्सपैंड तो किया ही किया, लेकिन साथ ही साथ कानून में फेरबदल किए। लोग उस समय मोरालिटी की बहुत बातें होती थी, नैतिकता की बहुत बातें होती थी, और जो rome में लोग रहते थे वो नैतिकता से थोड़ा दूर दूर चले गए थे। तो इसने मॉन्यूमेंट बनाने शुरू किए। Augustus ने बोला कि मॉन्यूमेंट बनाओ, ठीक है, जो ओल्ड गॉड्स है ना, जो पुराने जो भगवान है, ठीक है, उनके मंदिरों को बनाओ। बयासी मंदिर बनवाए थे Augustus ने, ताकि लोगों में नैतिकता तो आए, धार्मिक भावनाएं तो जागे, लोग अपने जो पूर्वज हैं उनकी इज्जत तो करना सीखे, क्योंकि नैतिकता बहुत ज्यादा थी उस समय rome में। लेकिन अब काफी टाइम तक सिविल वॉर चला एंटनी और octavian के बीच में, ठीक है, और अब जब इसके पास पावर आ गई तब इसने सब स्टेबलाइज करने की कोशिश की, सब कुछ स्टेबलाइज करने की कोशिश की। तो 27 बीसी में इसने बहुत सारे रिफॉर्म किए, एक के बाद एक। फर्स्ट सेटलमेंट इसको बोला जाता है 27 बीसी से लेकर 23 बीसी तक, ठीक है ना। और सेनेट, सेनेट को बहुत खुश किया, सेनेट को भी खूब ताकत दी। सेनेट के मामलों में हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे, सीधी बात। और सेनेट ने भी इन टर्न Augustus को बहुत रिस्पेक्ट दी। नए टैक्सेशन रिफॉर्म्स लेके आए कि बहुत लोगों पे बर्डन भी ना पड़े। rome को, rome को पूरा बदल दिया, rome की पूरी काया पलट कर दी। 27 बीसी के बाद rome में, आज rome किस लिए जाना जाता है? rome अपने आर्किटेक्चर के लिए जाना जाता है, झीलों के लिए तो जाना ही जा, जाना ही जाता है, लेकिन जब rome में आप जाएंगे तो वहां पे कॉलोसियम हो गया और बहुत सारे, बहुत सारे ऐसे जगह हैं जिसका आर्किटेक्चर कमाल है। और ये सब 27 बीसी के बाद ही, Augustus के आने के बाद बनना शुरू हुआ और अभी तक वो स्टैंड कर रहा है। हजारों हजारों सालों की बिल्डिंग है, अभी तक खड़ी हुई है, ठीक है। तो rome का पूरा इसने काया पलट कर दिया। और इसने क्या किया, गलत करोगे, गलत करोगे तो सजा मिलेगी। एडल्ट्री एक क्राइम, औरतों के खिलाफ अगर बहुत ज्यादा बदतमीजी की वो एक crime. Roman network of roads इसको बनाया। पोस्टल सर्विस, देखिए पोस्टल सर्विस और सिविल सर्विस की बात करते हैं। ब्यूरोक्रेट्स को इसने रिक्रूट किया। एक्चुअली क्या था कि roman बहुत बड़ा था, ठीक है, अगर rome की बात करें तो rome बहुत बड़ा था, ठीक है। तो rome को इसने छोटे छोटे प्रोविंस में बांटा, प्रोविंस डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड थे, डिस्ट्रिक्ट्स में वार्ड्स होते थे और उन वार्ड्स में सुपरवाइजर होते थे। पुलिस सिस्टम बाकायदा इसने बनाया। और इन बड़े बड़े प्रोविंसेस को देखने के लिए, जैसे आज क्या होता है भाई, डिस्ट्रिक्ट को देखने के लिए डीएम होते हैं ना, आईएएस, वही किया Augustus ने। बाकायदा सिविल सर्विस, उस समय की सिविल सर्विस, इसने सिविल सर्वेंट रखे, ब्यूरोक्रेट्स रखे कि देखो प्रोविंसेस को, डिस्ट्रिक्ट को, समझ रहे हैं। पुलिस ऑर्डर और सिविल ऑर्डर इसने प्रॉपरली मेंटेन किया, ठीक है।
Augustus का जो पीरियड है इसको गोल्डन एज बोला जाता है, golden age of Roman empire. Golden age of India किसको बोला जाता है? मैंने उस empire के बारे में उनकी पांच बायोग्राफी जो इंपॉर्टेंट रूलर्स थे कवर किए। चलो ये दूसरा सवाल कमेंट बॉक्स में बताओ, golden age of India, Indian empire कौन था, वो कौन सा ऐसा empire था जिसने भारत को बदल के रख दिया? कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। उसके बाद हाँ, तो ये सारे रिफॉर्म्स थे, एक के बाद एक इसने रिफॉर्म्स किया और पब्लिक बहुत खुश, सेनेट बहुत खुश और हर कोई समझ गए। अब उसके बाद दोस्तों ये एक छोटी सी टाइमलाइन है, आप देख सकते हैं इसका एक्सपेंशन कैसे हुआ। 22 बीसी में इसने एनाटोलिया को जीता, 23 बीसी में सेकंड सेटलमेंट हुआ सेनेट और उसके बीच में, ठीक है। तो 22 बीसी में इसने एनाटोलिया जो आज का टर्की है ना उसको जीता, ठीक है। उसके बाद 19 बीसी के दौरान बहुत सारे लेजिस्लेचर एक के बाद एक कानून पारित हुए, ठीक है। उसके बाद 12 बीसी, 12 बीसी को लीजिए, मंदिर की भी पूरी जो ताकत है वो Augustus को मिल गई, मिलेगी ही। एक के बाद एक मंदिर बना रहा है तो Augustus को पॉन्टिफिक्स मैक्सिमस, पॉन्टिफिक्स क्या, प्रीस्ट, मैक्सिमस क्या, सबसे हाईएस्ट पोस्ट, तो चीफ प्रीस्ट बना दिया roman रिलीजन का। उस समय क्रिश्चियनिटी नहीं आया था, अभी क्रिश्चियनिटी आने में अभी कुछ कुछ क्या द, आ, मतलब तीस साल है, ठीक है। नौ बीसी में हम ये देखते हैं कि जर्मनी को इसने ऑक्यूपाई कर लिया, पूरे यूरोप पे, और इधर एशिया और इधर आपका जो नॉर्थ अफ्रीका के कुछ पार्ट्स हैं उस पे Augustus का कब्जा था। और फोर्टीन्थ एडी में इनका देहांत हो गया, समझ रहे हैं, फोर्टीन्थ एडी में इनका देहांत हो गया, चौदह एडी में इनका देहांत हो गया Augustus का, बीमार हो गया और इसका देहांत हो गया। टाइबीरियस ने Augustus को सक्सीड किया और उसके बाद जितने राजा आते गए, फिर roman empire में आपको पता ही कि खाली बाइजेंटियम बचा, आधा इधर वाला empire जो था, जो वेस्ट वाला था, बार बार रेड्स होती थी तो कोलैप्स कर गया, ईस्ट वाला बाइजेंटियम था वो बचा रहा, ठीक है। अब आप ये देख लीजिए, ये 115, ये देखिए एडी 14 एडी तक आप देख सकते हैं, ये ग्रीन वाला जो एरिया है ना, ये जितने ग्रीन वाले एरिया है, ठीक है, और ये जो येलो वाले एरिया है, सॉरी ये जो येलो वाले एरिया है, ये सब Augustus के जीते हुए थे, ठीक है, जितने भी येलो वाले, एक्सपेंशन देखिए आप। और आफ्टर 14 एडी के बाद ये ग्रीन वाले एरिया भी इनके पास हो गए, देखिए पूरा यूके इनके पास चला गया, समझ रहे हैं, ये फ्रांस, पूरा यूरोप तो इनके पास था ही, समझ गए, और एशिया माइनर, एशिया के भी कुछ पार्ट्स इनके पास थे। ये कहानी थी Augustus की। तो I hope आपको पसंद आई होगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.